Guys welcome to my channel. Hope आप लोग अच्छे होंगे। तो जैसा कि IBPS PO prelims का रिजल्ट आ चुका है और आप लोगों में से बहुत सारे स्टूडेंट्स बोल रहे थे दीदी मेंस के लिए स्ट्रैटेजी बताओ कि मेंस के लिए कैसे करना है। चूँकि IBPS PO mains में भी मेंस में मैं पहली बार बैठी थी और मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट में ही क्लियर हो गया था। तो आ, मेरे लिए इस पेपर में डिस्क्रिप्टिव बिल्कुल ही नया था। मैंने कभी भी डिस्क्रिप्टिव राइटिंग नहीं की, ना तो कभी स्कूल में किया ना कॉलेज में किया। तो descriptive writing was very new for me, है ना। इसके अलावा अलावा इतना टफ पेपर में बैठना मेरे लिए ये भी बहुत ज़्यादा न्यू था। तो मैं अपनी एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँगी, ओके। मैं अपनी एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँगी जिससे आपको, अगर आप सीरियस लोगे तो मेरा एक्सपीरियंस आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा आपके सेलेक्शन में। तो सबसे पहले तो अगर आपने प्रीलिम्स रिजल्ट का वेट किया और मेंस के लिए प्रिपेयर नहीं किया तो ये बहुत बड़ी आपने गलती कर दी, क्योंकि हमें हाँ, प्रीलिम्स देने के बाद मेंस की हमेशा प्रिपरेशन स्टार्ट रखनी चाहिए। लेकिन क्या होता है कि हमारे मन में शंका होती है कि होगा या फिर नहीं होगा। लेकिन अगर आपने R R B P O, R R B clerk, है ना, S B I P O, S B I clerk, इन सारे एग्ज़ाम के लिए पढ़ा होगा तो आपका I B P S P O अगर आपने तैयारी नहीं भी की होगी तो आपके चांसेस बहुत ज़्यादा हाई होते हैं, हंड्रेड परसेंट चांस बन जाते हैं आपके इस एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए। तो डरना बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपने नहीं पढ़ाई की है तो मेंस की अगर आपने पढ़ाई स्टार्ट नहीं की थी तो कोई बात नहीं, अगर आपने इन सब में से किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी की होगी मेंस की, पीओ की, क्लर्क की, आरआरबी पीओ की, आरआरबी क्लर्क की, तो ये पेपर आपके लिए थोड़ा सा इजी पड़ने वाला है, ठीक है। अब हम आते हैं बात, सबसे पहले बात करते हैं मॉक टेस्ट की कि कौन सा मॉक टेस्ट लगाएं। तो मैं सजेस्ट करूँगी, सबसे पहले तो मैं एक लिंक दे देती हूँ आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में, दोनों जगह पे, है ना, फ्री मॉक टेस्ट। एक सेकेंड, फ्री मॉक टेस्ट का मैं दे देती हूँ लिंक आपको, फ्री मॉक टेस्ट लिंक मैं दे देती हूँ आपको। ये ओली बोर्ड का है और ओली बोर्ड का आपको पता है कि कितना अच्छा बेहतर होता है। लेकिन आप लोग क्या करना है कि फ्री वाला मैं लिंक आपको दे रही हूँ, फ्री वाला IBPS PO mains का जो फ्री वाला है उसका मैं दे रही हूँ आपको लिंक। एक काम करना, जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं स्टूडेंट, आप उस मॉक टेस्ट को लगाना, जो ओली बोर्ड का मैं फ्री वाला दे रही हूँ ना, उस उस मॉक टेस्ट को लगाना और अपने अपने स्कोर शेयर करना कमेंट में और डिस्क्रिप कमेंट में मुझे। इससे क्या होगा कि एक आइडिया लगेगा कि कंपटीशन आप लोग में खुद में ही अभी देख लो कि आप लोगों में कितना कंपटीशन है, है ना। इसके अलावा अगर आपको अच्छा लगे, मैं तो सजेस्ट करूँगी कि आप ओली बोर्ड का मॉक टेस्ट आपको मेंस का लगाना चाहिए। तो फ्री वाला अगर आपको अच्छा लगे तो आप मेंस का ओली बोर्ड का ले सकते हो, बाई कर सकते हो, क्योंकि आप लोगों में से बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि कौन सा मॉक टेस्ट मेंस के लिए अच्छा होता है, तो ओली बोर्ड सही है, ठीक है। तो लिंक आपको मैं दे देती हूँ डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगह। अब बात करते हैं कि करना कैसे है, पेपर को कैसे क्लियर करना है, है ना। तो देखो होता क्या है कि कि जब हम पहली बार मेंस का एग्ज़ाम देते हैं, या फिर आपको भी पता है कि अगर आप सेकंड या थर्ड अटेम्प्ट दे रहे हो मेंस का, तो एक बात हमेशा अपने मन में अभी से बैठा के जाओ कि IBPS PO mains, IBPS PO mains का पेपर, पीओ मेंस का पेपर बहुत ही ज़्यादा टफ आएगा, इतना याद रखना, ठीक है। पेपर इजी नहीं आएगा, पहले से ही सोच के जाओ कि पेपर टफ आएगा। इजी आता है तो बहुत बेहतर है, लेकिन आपको ये मान के चलना है, मैं आपको कोई सतवना नहीं दे सकती हूँ कि हाँ भाई पेपर इजी आएगा, नहीं। आप ये मान के चलो हंड्रेड एंड टेन परसेंट कि पेपर IBPS PO का टफ आता है। अब होता क्या है कि उसमें जैसे क्वांट के क्वेश्चन ऐसे आएंगे जो आपसे बिल्कुल भी नहीं बनेंगे, रीजनिंग के क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेंगे कि आपको बिल्कुल भी नहीं बनेंगे, है ना। हो सकता है इसमें आपसे तीन चार ही क्वेश्चन बन पाए, हो सकता है इसमें भी आपसे तीन चार क्वेश्चन ही बन पाए, ऐसा हो सकता है। लेकिन इसी में हमारा पेपर क्लियर होता है, वो कैसे होता है वो समझना है। तो मैं कुछ आपको टिप्स शेयर करूँगी, इसको अभी से पंद्रह दिन जब तक आपका मेंस नहीं हो जाता है गांठ बांध लेना, अगर आपको इसको फाइनल में तब्दील करना है तो। जब आपका सबसे पहले अगर आपका क्वांट आता है, है ना, तो क्वांट में आपको सारे क्वेश्चन नहीं बनाने हैं। सारे क्वेश्चन आप सोचोगे कि बन जाए, इम्पॉसिबल है, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। आपका पहला क्वेश्चन आया नहीं बना, दूसरा आया नहीं बना, आप लगातार जितने भी क्वेश्चन आए नहीं बने। तो हो सकता है कि जैसे क्वांट में, क्वांट आपका कितने स्कोर का आता है, साठ नंबर का आता है, है ना, तो और रीजनिंग कितना आता है, साठ नंबर का आता है, ओके। तो हो सकता है क्वांट में ये मान के चलो, हो सकता है कि आपको दस नंबर का ही बन पाए, है ना। तो ऐसा बिल्कुल भी उस पॉइंट में मत सोचना कि पचास नंबर मेरा छूट गया, बिल्कुल भी नहीं। ये सोचना है आपको कि अगर मेरा दस बना तो पूरे हॉल का भी दस बनेगा। ये मैंने अपने, मैंने इतना एग्ज़ाम दिया है ना, मैं खुद बता रही हूँ, मैंने ये चीज़ एक्सपीरियंस किया है। हम क्या करते हैं कि अपना पहला पेपर के कारण बाद वाला पेपर बिगाड़ लेते हैं, तो बिल्कुल भी नहीं सोचना है। ये पहला बात सोचना है कि पेपर टफ आएगा, ठीक है। दूसरी बात ये सोचनी है, हो सकता है क्वांट में मुझसे तीन ही क्वेश्चन बने, क्योंकि वो पेपर का लेवल ऐसा होगा कि क्वेश्चन किसी से नहीं हिलेगा, तो आपसे भी नहीं हिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ करना, उसमें क्या करना है कि आपको ढूंढ ढूंढ के करना है क्वेश्चन। क्वांट में, क्वांट अगर पेपर आया है ना, क्वांट पेपर आया तो उसमें ऐसा नहीं होगा कि सारे के सारे क्वेश्चन आपसे नहीं बने।
आपको उसमें वन, दो नंबर वाले, एक नंबर वाले ऐसे आपको ढूँढने हैं और ढूंढ ढूंढ के अपने नंबर को क्या करना है, गेन करना है, इंक्रीज करना है। किसी भी डीआई पे, किसी भी कैसलेट पे, चाहे कोई भी क्वेश्चन पे आपको स्टक होकर नहीं रुकना है। अगर आप स्टक हो गए तो आपका पेपर ख़राब होगा, ठीक है। आपको पहले क्या करना है, एक नंबर दो नंबर वाले जो क्वेश्चन है उनको अटेम्प्ट करना है। आपको देखना है कि ये क्वेश्चन बनेंगे कि नहीं। उसके बाद ही एक काम करना, सबसे पहले तो आप पूरा जो क्वांट का पेपर आएगा उसको एक बार आप जल्दी से एनालिसिस कर लेना कि इसमें से कौन कौन सा क्वेश्चन मैं बना सकता हूँ, ठीक है। यानी क्योंकि देखो टाइम हमारे पास भरपूर रहता है, मेंस में टाइम की कोई कमी नहीं रहती है। तो जैसे ही आपका पेपर आए क्वांट या फिर रीजनिंग, खासतौर इन दोनों की बात कर रही हूँ, सारे क्वेश्चन आप देख लेना, क्वांट में भी सारे क्वेश्चन और रीजनिंग में भी सारे क्वेश्चन। उसके बाद क्या करना कि पेपर आपके पास जो रहेगा रफ पेपर, उस पर आप नोट डाउन कर लेना कि क्वांट में क्वेश्चन नंबर दो मुझे बनाना है, क्वेश्चन नंबर छः बनाना है, क्वेश्चन नंबर आठ बनाना है, क्वेश्चन नंबर दस बनाना है। मतलब एक नज़र से आपको पता चल जाना चाहिए कि ये क्वेश्चन मुझसे बन पाए, बन जाएँगे। उसके बाद सारे क्वेश्चन को देखने के बाद आपने नोट डाउन कर लिया कि ये ये क्वेश्चन मुझे बनाने हैं। इसके बाद हो सकता है कि दस नंबर वाला क्वेश्चन आपसे नहीं बने, लेकिन ये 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 बनेगा, ठीक है। तो ऐसा करना है, कहने का मतलब कि आपको स्कोर गेन करना है, स्कोर कलेक्ट करने हैं अपने क्वांट और रीजनिंग के सेक्शन से, ओके। क्योंकि पेपर टफ आएगा, मैं बार बार बोल रही हूँ, पेपर टफ आएगा, ओके। ऐसा करना है। रीजनिंग में भी हो सकता है, रीजनिंग में आपको एकदम से इस पे नहीं जाना है, क्या बोलते हैं, पजल पे नहीं जाना है, ठीक है। पजल पे, सिटिंग अरेंजमेंट पे, ये सारी चीज़ों पे डायरेक्ट नहीं जाना है। एक बार सरसरी निगाह से पजल पढ़ लेना है, सिटिंग अरेंजमेंट पढ़ लेना है, कोई नया आ, नया टाइप का क्वेश्चन आए उसको देख लेना है कि बनेगा या फिर नहीं बनेगा। अगर नहीं बनने लायक हो तो समझना कि पूरे हॉल का नहीं बनेगा। एक चीज़ याद रखना कि हमें सारे क्वेश्चन नहीं करने होते, ठीक है, हमें सारे क्वेश्चन नहीं करने होते हैं, हमें मात्र इतने ही क्वेश्चन करने हैं जिससे हमें हंड्रेड अराउंड स्कोर आ जाए, हंड्रेड अराउंड स्कोर आ जाए, इससे अधिक हमें नहीं चाहिए, ठीक है, इससे अधिक हमें नहीं चाहिए। तो ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना है कि वो नहीं बन रहा है तो क्या होगा, ठीक है। दूसरी बात, सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात, जो हमारा जीए का सेक्शन आएगा, है ना, जीए का जो सेक्शन आएगा उसमें हमें ऐसा होता है कि हम पंद्रह मिनट में सारे क्वेश्चन कर लेंगे, पंद्रह मिनट में सारे क्वेश्चन हम कर सकते हैं जीए के, लेकिन हमें टाइम दिया जाता है एक्स्ट्रा, और उस एक्स्ट्रा टाइम में हम क्या करते हैं कि बैठे बैठे तुक्के मारते हैं कि चलो तुक्के बैठे बैठे क्या करें, कुछ फालतू का काम ही कर लेते हैं।
तो क्या होता है कि जब हम करके आते हैं चालीस और बाहर निकलते हैं तो हमारा हो जाता है बीस गलत। क्यों? क्योंकि हमारा क्वेश्चन पंद्रह मिनट में चालीस हम कर सकते हैं जीए, लेकिन जो हमें एक्स्ट्रा टाइम मिलते हैं वो हमें इसीलिए मिलते हैं ताकि हमारा पेपर ख़राब किया जा सके। हमें अपने आप पे पेशेंस रखना है। उस टाइम जितना क्वेश्चन जीए में बन जाए उतना ही बनाना है, तुक्के नहीं मारने हैं ज़्यादा। आप अगर श्योर हो कि हाँ भाई एटी एटी ट्वेंटी का मामला है, फिफ्टी फिफ्टी का मामला है, तो आप कर सकते हो। धुंधला धुंधला याद आ रहा है कि हाँ ये ये चीज़ मैंने पढ़ा था तो कर सकते हो, लेकिन पूरी तरह से जो आप खाली बैठते हो उस टाइम में आप तुक्के मारोगे तो आप बहुत ज़्यादा निगेटिव में चले जाओगे और क्या पता ज़ीरो पॉइंट टू फाइव के कारण आपका सिलेक्शन रुक जाए। तो तुक्के बिल्कुल भी नहीं मारने हैं। ओके, इसके बाद आते हैं इंग्लिश। इंग्लिश में आपको फिलर्स, अगर फिलर आए ना तो इंग्लिश में आपको फिलर बहुत बढ़िया से आराम से पढ़ के बनाना है, हड़बड़ाना नहीं है। मेंस में बहुत अधिक टाइम होता है तो किसी भी पेपर में आपको हड़बड़ाना नहीं है, ठीक है। इंग्लिश में आपको क्या करना है, इंग्लिश में आपको इंग्लिश में आपको फिलर्स, ठीक है, फिलर्स और जो चीज़ आपको लगे, जो इंग्लिश में आपको लगे कि मेरे से बन जाएगा, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ, वही आपको करना है, ठीक है। और एक चीज़ का ध्यान ध्यान देना है आपको कि हर सेक्शन में आपको इतना करना है जिससे आपको सेक्शनल क्लियर हो जाए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप सेक्शनल ही ना क्लियर कर पाओ, तो ये चीज़ का ध्यान रखना। लेकिन हालांकि सेक्शनल डिपेंड करता है कि पेपर का टफनेस कितना है। देखो एक चीज़ याद रखना, लास्ट में मैं फिर से बोल रही हूँ कि पेपर ऐसा आएगा जो आपसे हिलेगा नहीं, क्वांट और रीजनिंग खास तौर से, ठीक है, क्वांट और रीजनिंग खास तौर से, ओके। तो ये समझ के मत जाना कि पेपर अगर इजी आएगा, टफ आएगा। प्री माइंडेड रहो, प्री प्लान करके जाओ कि पेपर टफ ही आने वाला है, उसी में से मुझे ढूंढ ढूंढ के क्वेश्चन बनाने हैं और अपना सिलेक्शन लेना है। बाकी जीए पे, जीए और current banking awareness, banking awareness पे जो अभी करेंट में बैंकिंग अवेयरनेस चलते हैं ना, उस पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा कमांड करना है, मल्टीपल रिवीजन करना है, दो तीन सोर्स का फॉलो करना है, एक सोर्स को फॉलो करने से नहीं होगा, आपको क्या करना है, दो तीन सोर्स को फॉलो करना है। अफेयर्स क्लाउड हो गया, स्टडी आईक्यू हो गया, इसके बाद कैप्सूल हो गया, मल्टीपल रिवीजन। और बैंकिंग अवेयरनेस पे ज़्यादा ध्यान देना है कि किस बैंक ने कौन सा अभी स्कीम लॉन्च किया है, कहाँ पे आ, कौन सा बैंक आ, किस राज्य में क्या लॉन्च कर रही है, ये सारी चीज़ों पे आपको ध्यान देना है। और आ, ये क्या बोलते हैं, गवर्नमेंट स्कीम के बारे में आपको पढ़ना है। इन सारी चीज़ों को आपको मल्टीपल रिवीजन करना है। और ऑबिचुरीज, एक बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, दीदी ऑबिचुरीज करे कि नहीं करो, बिल्कुल मत करो, कोई ज़रूरत नहीं होती है ऑबिचुरीज करने की। मैंने नहीं किया था, आप करना चाहो तो करो, कोई फेमस पर्सनैलिटी है तो कर सकते हो, बाकी उसमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, ठीक है। तो मल्टीपल रिवीजन करना है। अब देखो, अभी आपको मेंस का पेपर लगाना चाहिए, मेंस का पेपर से आपको प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करनी चाहिए, ठीक है। प्रीवियस ईयर के पेपर आपको लगाने चाहिए कि कैसा पेपर पूछा गया था, और ज़रूरी नहीं कि आप बस IBPS PO के ही प्रीवियस पेपर लगाओ, एसबीआई PO के भी लगाओ, एसबीआई cler के भी देख लो, ibps cler के भी देख लो, क्या पता इसका पैटर्न इसमें पूछ दे, इसका पैटर्न इसमें पूछ दे। तो आपको एक जानकारी होनी चाहिए कि पिछले एक दो साल में कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे थे, ठीक है। तो बिल्कुल भी नहीं घबराना है। डिस्क्रिप्टिव के लिए क्या करना है, लेटर पे आपको फॉर्मल लेटर का एक कमांड याद कर लेना है, फॉर्मेट याद कर लेना है कि ये एड्रेस ऊपर लिखूंगा, इसके बाद ये एड्रेस नीचे लिखूंगा, यहाँ से मैं लिखना स्टार्ट करूँगा। तो लेटर से आपको कम से कम सात आठ नंबर कैसे भी गेन करने हैं और ऐसे से तीन चार नंबर गेन करने हैं, आपका कट ऑफ हो जाएगा क्लियर, ठीक है, कट ऑफ हो जाएगा डिस्क्रिप्टिव के क्लियर, ठीक। इसके बाद आपको क्या करना है कि आपको कामली पेपर देना है, बिल्कुल भी नहीं घबराना है। पेपर टफ आएगा, सबके लिए टफ आएगा, आपको सारे क्वेश्चन का आंसर नहीं करना है। क्वांट रीजनिंग के क्वेश्चन आपसे बनेंगे नहीं, आपको उसी में से क्वेश्चन ढूंढ ढूंढ के बनाना है। दो नंबर वाले क्वेश्चन आप करने की ज़्यादा, जैसे एक क्वेश्चन पे दो नंबर वाले होते हैं ना, उस पर आपको ज़्यादा ध्यान देना है कि दो नंबर वाले क्वेश्चन अगर आप पाँच भी कर लिए तो आपके दस नंबर बनते हैं। तो दो नंबर वाले पे थोड़ा आप लोग ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। बाकी ऑल द बेस्ट, जिनका भी प्रीलिम्स क्लियर हुआ है, इसको फाइनल में सिलेक्शन लेकर ही आपको छोड़ना है, ठीक है। चलो बाय।